आज मैं आप सबके लाइए हूँ ब्रेट के हलवे की सिंपली डिलीशियस रेसिपी तो चलिए से बनाना स्टाट करते हैं सबसे पहले हम लेंगे एक सॉस पैन इसमें आट कर देंगे मिल्क सॉस पैन की हीट जो है लो पर रखेंगे और इसमें आट कर देंगे शुगर शुगर अट करने के बाद इसे कंटिन्यू स्टो करते जाएंगे सारे इंग्रीडियन्स और उनकी प्रपोर्शिंस में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है आप वहां जाके चेक कर सकते हैं इसे थिक होने तक हमें कुक करना है इसलिए अब मैं इसे किसी और गैस पर ट्रांसफर कर रही हूँ ताकि यह वहां पर स्लो कुक हो सके और यहां पर मैंने ले लिया है अब एक फ्राइपन इसमें मैं आट कर दूँगी घी घी ऑप्शनल है आप चाहे तो ओल भी ले सकते ह लेकिन घी की वज़ा से हलवे का स्वाध है वह बढ़ जाता है घी जैसे ही एक मीडियम लो हीट पर गरम होता है अब इसमें मैं आट कर दूँगी ब्रेट के स्लाइस एक एक करके हमें आट करते जाना है और इन्हें फ्राइ करते जाना है लो से मीडियम हीट पर इन्हें फ तो आपकी मर्जी है आप जैसे भी फ्राइ करें दोनों ही तरीकों में हल्वा टीस्टी बनेगा अब आप देख सकते हैं इन्हें अलट पलट कर मैंने इस तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राइ कर लिया है और इसी तरीके से मैं बाकी ब्रेट स्लाइसेज को भी फ्राइ कर लूँगी ये देखिए ये बिल्कुल तयार है यहाँ पर बाकी के ब्रेट स्लाइसेज भी फ्राइ होके रेडी हो चुके हैं तो चले इन्हें लेयर करते हैं हमारा मिल्क जो है वो तिक होके रेडी हो चुका है अब यहाँ पर एक white base का इस तरही का मैंने पैन लिया है जिसमें हम इन्हें लेइर कर देंगे आप चाहे तो कड़ाई में भी इसे लेइर कर सकते हैं इस तरहीड से इन्हें लेइर करने की वज़ाय है कि जब हम इसके अंदर milk को पॉर करेंगे तो ब्रेट के एक एक स्लाइस में मिल्क जो है अच्छे से एब्जॉब होना चाहिए अब मैं इसमें मिल्क को पॉर कर दूँगी यह अभी भी गर्म है और गर्म ही इसमें एड़ कर देना है हमें यह देखिए इस तरीके से हमें मिल्क को पॉर कर देना है अब चाहे तो और भी मिल्क यूज़ कर सकते हैं लिकिन ये एक मीडियम प्रोपोर्शन में है अब मैं इसे ढख कर दस मिनिट के लिए स्लो कुक करूंगी तो चलिए 10 मिनिट हो चुके हैं इसे खोल कर चेक करते हैं ये देखिए जोस्तों मिल्क जो है ब्रेट के स्लाइसे में अच्छे से एब्जॉब हो चुका है अब देख सकते हैं कितने पफ हो चुके हैं अब इन्हें स्पैचुला की हेल्प से इस तरीके से काटते हुए मिक्स करना है हमें और भूनते जाना है इसके बाद ये देखिए इस तरीके से और इसे तब तक भूनना है जब तक हमारे ब्रेट के हलवे का कलर जो है गोल्डन ब्राउनिश ना हो जाए इसे भूनते हुए मुझे पांच मिनिट हो चुके हैं लग बग अब इसमें मैट कर दूंगी लाइची पाउडर और फिर इसे भूनूंगी 10 मिनिट के लिए continue stir करते हुए तब तक जब तक इसे ब्राउन कलर ना जाए यह देखिए इस तरीके से मैश करते हुए हमें भूनना है इसका घी भी रिलीज होना स्टार्ट हो चुका है जैसे आप देख सकते हैं इसे अच्छा सा कलर भी आ चुका है करीब 10 मिनिट भूनने के बाद अब यह बिल्कुल रेडी है तो चलिए इसे सर्फ करते हैं इस पर थोड़े से बदाम और पिस्ताग गानिश कर देंगे और हमारा हलवा जो है बनकर तयार है अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइ करना ना भूलें